हेलो बच्चे लोग, क्या हाल चाल भाई? क्या चल रहा है आजकल मोहल्ले में? सब ठीक ठाक है, सब बढ़िया है, सब मस्त है? ओके, तो देखो बच्चों, हमने जो है वो लास्ट जो है वो लेक्चर में हमने जो है पूरा डिस्कस कर लिया था बच्चों। अभी जो है वो अपना अल्कोहल्स, फिनॉल्स और इथर्स का टॉपिक। अभी देखो बच्चों, हम लोग जो है स्टार्ट करेंगे अपना अगला लेसन, लेसन नंबर ट्वेल्व, जिसका नाम है बच्चों aldehydes, ketones and carboxylic acid. अब आपको बच्चों जो है वो ध्यान देना है कि जितना जो है वो इंपॉर्टेंट लेसन जो है वो पहला हमारा जो था, तो ये भी लेसन जो है वो उतना ही इंपॉर्टेंट है। इसमें जो है बच्चों बहुत सारे जो है वो ऐसे नेम्ड रिएक्शंस हैं जो कि हमको जो है वो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, जिसका इजी इजी ट्रिक होता है, इजी आपको लर्न हो जाएगा। आपको बस जो है बच्चों प्रॉपरली जो है वो इसको एक एक चीज़ जो है वो समझते जाना है, आपको इतना पॉइंट ध्यान देना। चलो बच्चों देखो, सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात लेक्चर शुरू करने से पहले कि बेटा जो है वो आप लोग जो है वो अगर आपने जो है वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो लोग देख रहे हैं तो प्लीज़ आप उसको जो है वो सब्सक्राइब करो, लाइक करो और बच्चों जो है वो कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को जो है वो शेयर करो, ताकि बच्चों हमको जो है वो मोटिवेशन मिले और हम जो है वो और अच्छे अच्छे वीडियोस जो है आपके लिए जो है वो ला सके। तो प्लीज़ जो है बच्चों सब्सक्राइब भी करो और जो है मैक्सिमम जो है अपने फ्रेंड्स को जो है वो शेयर करो। ओके, चलो बच्चों देखो, अब हम लोग जो है अपना स्टार्ट करेंगे ये लेसन जिसका नाम है aldehyde, ketones and carboxylic acid. But उससे पहले अगर आपने जो है वो नोट और पेन साथ में नहीं लिया है तो प्लीज़ आप जो है वो नोटबुक पेन साथ में जो है लेके बैठो, एक एक टॉपिक को आप जो है वो साथ में वीडियो को पॉज करके लिखते चलो, ताकि आपको जो है वो साथ साथ में टॉपिक क्लियर भी होता चले, आप उसका नोट्स भी जो है वो लिखते चलो। और अगर आपने पिछला नोट सब नहीं लिखा है तो बच्चों प्लीज़ उसको भी लिखो, क्योंकि वो भी जो है वो इम्पॉर्टेंट है, हमको एग्ज़ाम के टाइम के काम आएगा रिवाइज़ करने में। एक साथ हम बच्चों इतने सारे वीडियो से रिवाइज़ नहीं कर सकते, मैं आपको बार बार ये बात बोलता हूँ। चलो बच्चों देखो, अब इस चैप्टर में हमको जो है वो पहले समझना है कार्बोनिल कंपाउंड्स। क्या समझेंगे हम लोग? कार्बोनिल कंपाउंड समझेंगे, क्योंकि बच्चों आप ध्यान देना कि अभी तक हमने दोनों दोनों जो लेसन पढ़ा है ऑर्गेनिक का, लेसन नंबर टेन हेलोजन डेरिवेटिव, और बच्चों आपका जो था लेसन नंबर इलेवन आपका अल्कोहल्स फिनॉल ऑन इथर्स, ठीक है। तो उसमें ध्यान देना है कि बच्चों उसमें हमने जो है वो ऐसे कंपाउंड्स पढ़े थे जिसमें जो है वो कार्बन जो है वो सिंगल बॉन्ड बनाता था जो है वो फंक्शनल ग्रुप के साथ, जैसे आपका हेलोजन के साथ, आपका जो है ओ एच के साथ, या आप बोल सकते हो जो है वो ओ आर के साथ। तो अभी तक हमने जो है वो कार्बन का सिंगल बॉन्डिंग देखा था फंक्शनल ग्रुप के साथ। अब बच्चों यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जो हमारा कार्बन होगा वो जो है वो एक स्पेशल टाइप का बॉन्डिंग करेगा, जिसको हम बोलते हैं कार्बोनिल ग्रुप। क्या बोलेंगे बच्चों हम लोग जो है वो कार्बोनिल ग्रुप। तो मैं सबसे पहले आपको इसमें जो है बता दूं, आपको पहले यही चीज़ इसमें ध्यान देना है कि ये जो कार्बोनिल कंपाउंड जो है वो होता क्या है। तो आपको बच्चों इसमें सिंपली बोलना है कि Those organic compound which contain carbonyl group, those organic compound which contain carbonyl group are called carbonyl compounds. आपको सिंपल ध्यान देना है, ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बच्चों जिनमें एक स्पेशल टाइप का कार्बोनिल ग्रुप या एक ग्रुप होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कार्बोनिल कंपाउंड्स जो है वो बोलते हैं। आप इसको जो है वो नोट डाउन कर लो। The organic compound which contain carbonyl group, या इसको हम बोल सकते हैं carbonyl group, are called carbonyl compounds. बच्चों देखो हम इसको जो है वो लिख भी सकते हैं। हम क्या बोलेंगे, तो सिंपली बोलना है कि द ऑर्गेनिक कंपाउंड, क्या बोल देंगे बच्चों हम लोग इसको, the organic compounds which contain, क्या होना चाहिए उसमें, विच कंटेन कार्बोनाइल ग्रुप। कौन सा ग्रुप होना चाहिए, carbonyl group are called carbonyl compound. क्या बोलेंगे इसको हम लोग, कार्बोनाइल कंपाउंड्स बोलेंगे। अब बच्चों मेन आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जो आपका ये जो बेसिक वर्ड है वो आपको जो है ये वर्ड है जिसको बच्चों हम बोलेंगे कार्बोनाइल ग्रुप। ये कार्बोनाइल ग्रुप क्या होता है इसी को हमको जो है अच्छे से समझना है। हमने डिफाइन तो कर लिया कि, अ, the organic compound which contains, क्या उसमें होना चाहिए, उसमें एक कार्बोनाइल ग्रुप होना चाहिए बच्चों, इसलिए उसको हम क्या बोलेंगे, कार्बोनाइल कंपाउंड बोलेंगे। बच्चों ये ग्रुप आपको जो है ध्यान से समझना है कि ये हमारा जो सी डबल बॉन्ड ओ होता है, अगर हमको किसी भी कंपाउंड में सी डबल बॉन्ड ओ दिखता है तो बच्चों उसको हम क्या बोल देंगे, उसको हम जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड जो है वो बोल देंगे। ये पॉइंट आप ध्यान देना। चलो अब इसको थोड़ा अगर हम समझें तो हम क्या बोल सकते हैं, देखो कि किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में अगर आपको ये ऐसा कुछ दिख रहा है सी डबल बॉन्ड ओ, बाकी जो कार्बन का दो बॉन्ड है वो साइड में कोई भी एटम या ग्रुप जो है अटैच हो सकता है, बट आपको बेसिकली ध्यान नहीं देना है बच्चों कि आपका ये जो सी डबल बॉन्ड ओ है वही जो है वो क्या है आपका जो है वो कार्बोनाइल ग्रुप है। ये अगर कंपाउंड में रहेगा बच्चों तभी हम क्या बोल पाएंगे उसको जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड जो है बोल पाएंगे। अब इसको थोड़ा ध्यान से आप समझना, देखना ध्यान से थोड़ा कि अब देखो बच्चा हमारा अगर ये जो कंपाउंड है ये तो हमारा क्या है, जो ग्रुप हमारा है वो कार्बोनाइल है। हमको इसमें ध्यान ये देना है कि अगर हमने जो है वो इस कार्बोनाइल ग्रुप में अगर हमने जो है वो एक साइड जो कार्बन का वैलेंसी अगर हमने वहाँ पे लगा दिया एच, और जो सेकंड साइड भी अगर हमने जो है वो लगा दिया जो है एच, तो ये जो कंपाउंड बनेगा ये तो एक ऑर्गन, अ, अ, क्या बोलते हैं कार्बोनिल कंपाउंड्स होगा, लेकिन उसका नाम होगा Aldehyde. क्या नाम होगा बच्चों उसका, Aldehyde नाम होगा। तो आप ध्यान देना कि हमको जो है वो जितने भी कार्बोनाइल कंपाउंड्स हैं हमको जो है बस कार्बन के क्रॉस में जो ये दोनों ग्रुप्स का टाइप है बस हमको उसको चेंज करते जाना है। ये आपका पूरा ग्रुप जो है सेम रहेगा, तो डिफरेंट टाइप्स के हम जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड्स को प्रिपेयर कर सकते हैं। देखो आपका ये बन गया Aldehyde. सिमिलरली देखो बच्चों अगर हमने जो है वो यही ग्रुप लिखा पहले, ये हमारा कौन सा ग्रुप हो गया, ये हमारा कार्बोनाइल ग्रुप हो गया। अब बच्चों अगर हमने जो है वो यहाँ पे इस साइड में जो है कोई एक अल्काइल ग्रुप लगा दिया और हमने इस साइड में भी क्या लगा दिया, कोई भी एक जो है वो अल्काइल ग्रुप, या बच्चों आप बोल सकते हो कि हम यहाँ पे कोई दो जो है वो अराइल ग्रुप भी ले सकते हैं, या हम जो है कोई एक अल्काइल और एक अराइल भी ले सकते हैं। देखो सपोज हमने ये क्या लिया, यहाँ पे हमने लिया दोनों अल्काइल। सपोज हमने यहाँ पे क्या ले लिया, एक साइड में हमने लिया अल्काइल और बच्चों हमने जो है वो एक साइड में क्या लिया है, हमने एक साइड में अल्काइल लिया और एक साइड में हमने जो है वो ले लिया है अराइल ग्रुप। पॉइंट ध्यान देना आप, ठीक है। फिर या तो हम बोल सकते हैं कि जो है वो हम जो है दोनों साइड में भी अराइल ले सकते हैं। हम दोनों साइड में बच्चों क्या ले सकते हैं, हम दोनों साइड में ही ले सकते हैं जो है वो अराइल ग्रुप, मतलब हम दोनों साइड में अटैच कर सकते हैं बेंजीन रिंग। तो हम दोनों साइड में क्या ऐड करेंगे, दोनों साइड में हम जो है वो ऐड कर देंगे बेंजीन रिंग। तो बच्चों आप इतना जो है ध्यान देना, ये जो हमारा पूरा एक ग्रुप बना हुआ कंपाउंड का ध्यान देना, जिसमें जो है वो सी डबल बॉन्ड ओ से क्या जुड़ा है, या तो दो अल्काइल, या तो जो है वो दो अराइल, या तो एक अराइल एक अल्काइल। तो बेटा इन सभी कंपाउंड्स को हम क्या बोलते हैं, ये जो है वो कीटोन है। क्या होगा बच्चों, ये कीटोन होगा। कीटोन भी क्या है, एक और आ, हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड है, या बोल सकते हो जो है वो ये एक ठीक है कार्बनिक कंपाउंड होगा। सिमिलरली देखो बच्चों हमारा वैसे ये भी है कि अगर जो है वो हमने क्या किया, जो है वो कार्बन के दो दोनों वैलेंसेज में थे, अगर हमने जो है एक जो है फिक्स कर दिया हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एक हमेशा क्या होगा बच्चों जो है वो फिक्स होगा, बट हमारा ये जो होगा ये हाइड्रोजन, इसको हम जो है यहाँ पे क्या करेंगे, चेंज करेंगे। कभी इसको हम लगाएंगे हाइड्रोजन, कभी हम लिखेंगे अल्काइल ग्रुप, या बच्चों कभी हम यहाँ पे लिख सकते हैं जो है वो अराइल ग्रुप। तो ये जो पूरा कंपाउंड बनेगा बच्चों इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे Aldehyde. क्या बोलेंगे, Aldehyde. तो आप इतना पॉइंट ध्यान देना कि अगर हमने जो है वो कार्बोनिल ग्रुप में दोनों साइड में, एक साइड में हमने जो है एच फिक्स कर दिया, वो चेंज नहीं होगा, दूसरे साइड में हम जो है स्टार्ट कहाँ से करेंगे, एच से स्टार्ट करेंगे, तो हाइड्रोजन हम रख सकते हैं, हम कोई भी एक अल्काइल ग्रुप रख सकते हैं, या बच्चों हम जो है वो अराइल ग्रुप रख सकते हैं। तो ये जो हमारा कंपाउंड बनेगा पूरा, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे Aldehyde. सिमिलरली देखो बच्चों अगर हमने जो है वो कार्बोनाइल ग्रुप यहाँ पे लिखा और अगर हमने जो है वो कार्बोनाइल ग्रुप के दोनों साइड में क्या लगाया है, अल्काइल ग्रुप, ये दोनों अल्काइल बच्चों सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं, तो ये भी क्या बनेगा, एक कीटोन बनेगा। अगर हमने बच्चों एक साइड जो है वो लिखा है अराइल ग्रुप, हमने एक बेंजीन रिंग, एक हमने एरोमेटिक रिंग लगाया है, और दूसरे साइड में अगर हमने लिखा है अल्काइल, अल्काइल का मीन्स जो है हमारा मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल कुछ भी ले सकते हैं, तो भी हमारा ये क्या होगा, ये जो है वो कीटोन होगा। सिमिलरली देखो बच्चों अगर हमने दोनों साइड में बेंजीन रिंग ही लगाया है, हमने एरोमेटिक रिंग ही लगाया है बच्चों, वो भी हमारा क्या हो जाएगा, वो भी हमारा हो जाएगा जो है वो कीटोन, जो कि एक जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड है। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो Aldehyde होगा वो भी एक कार्बोनाइल कंपाउंड है, जो कीटोन है वो भी एक जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड है। तो ये हमारा हो गया। फिर देखो बच्चों हमने सिमिलरली क्या किया यहाँ पे, अगर हमने जो है वो अगेन कार्बोनाइल ग्रुप लिखा, क्या लिखा हमने, हमने लिखा कार्बोनाइल ग्रुप। अब बच्चों अगर हमने जो है जैसे देखो हमने पहले एक साइड में एच को फिक्स किया था, ये हमारा एच यहाँ पे क्या था, फिक्स था, इसको हमने जो है वो फिक्स किया था। सिमिलरली अगर हमने बच्चों देखो यहाँ पे भी क्या किया, हमने लिखा ओ एच और इसको हमने क्या कर दिया जो है वो फिक्स कर दिया। तो हमने एक साइड में ओ एच को फिक्स किया और एक साइड में हम बच्चों स्टार्ट कहाँ से करेंगे, या तो हम जो है वो एच लगाएंगे, या तो हम कोई अल्काइल ग्रुप लगाएंगे, या तो हम बच्चों ए आर, ए आर का मतलब होता है यही बेंजीन रिंग, एरोमेटिक रिंग हम जो है वो लगा देंगे। तो आप ध्यान देना कि अब हमारा बच्चों ये जो कंपाउंड बनेगा इसको हम क्या बोल देंगे, इसको हम बोल देंगे कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या बोलेंगे बच्चों इसको हम लोग? कार्बोक्सिलिक एसिड जो है इसको हम बोल देंगे। ये पॉइंट आप जितना जो है वो ध्यान देना। सबको समझ में आया क्या? बताओ बच्चों फटाफट कि कार्बोनिल कंपाउंड क्या होता है। सिंपली हमको यही बोल देना है बच्चों कि अगर कार्बोनाइल ग्रुप में सी डबल बॉन्ड ओ के दोनों साइड में जो बोले, अ, वैलेंसी है कार्बन की, जो बॉन्ड्स हैं, अगर हमने जो है वहाँ पे बताओ एक साइड में क्या फिक्स किया है एच और दूसरे साइड में हमने जो है वो चेंज कर दिया है एच या आर या कोई एरोमेटिक रिंग, तो कंपाउंड क्या बनेगा? Aldehyde बनेगा। और अगर हमने बच्चों दोनों साइड में जो है वो अल्काइल या दोनों अराइल या हमने एक अल्काइल एक अराइल रखा है तो बच्चों उसका नाम क्या हो जाएगा? Ketone हो जाएगा। सिमिलरली अगर हमने एक साइड में ओ एच फिक्स किया और हमने एक साइड में चेंज कर दिया हाइड्रोजन, अल्काइल या कोई अराइल, तो बच्चों वो हमारा क्या हो जाएगा? Carboxylic एसिड जो है वो हो जाएगा। तो आपको ध्यान देना है कि अगर आपको जो है कहीं पे लिख के आता है सी एच ओ तो वो Aldehyde होगा, कहीं पे जो है सी डबल बॉन्ड ओ दोनों साइड में कार्बन जुड़ा है तो Ketone होगा, और अगर आपको एक साइड में दिखता है ओ एच और यहाँ पे कोई भी ग्रुप है तो वो क्या हो जाएगा? Carboxylic एसिड जो है वो हो जाएगा। अब बच्चों हमको ध्यान देना है कि हमको जो है वो इन्हीं तीनों के बारे में जो है, देखो चैप्टर का नाम है Aldehyde, Ketones और Carboxylic एसिड, हमको इन्हीं तीनों को जो है वो डिटेल में वन बाय वन करके एक एक करके हमको जो है पूरा अच्छे से जो है वो, अ, इनका इंट्रोडक्शन, इनका क्लासिफिकेशन, बच्चों इनका जो है वो प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज़, रिएक्शन सब हमको जो है बच्चों इसको अच्छे से पढ़ना है। हमने जैसे अभी तक जो है वो दो चैप्टर्स में जो है पिछला किया है। चलो तो ये तो बच्चों आपका जो है वो हो गया हमारा पहला इंट्रोडक्शन, जिसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम बोल देंगे कार्बोनाइल कंपाउंड्स। इतना आपको जो है I hope clear होगा बच्चों। आपको अगर कोई डाउट आता है तो प्लीज़ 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 आप जो है वो कमेंट सेक्शन में फटाफट जो है कमेंट करो और पूछो, आपको जो है वो आंसर मिलेगा। चलो बच्चों ये हमारा हो गया जो है वो Aldehyde Ketones। अब हमको जो है बच्चों ये तो हमको याद हो गया कि हमारा ये क्या है, कार्बोनाइल का है कंपाउंड्स है। अब हमको इसमें जो है पहला स्टार्ट करना होगा Aldehyde. हम पहले स्टार्ट करेंगे Aldehyde कि Aldehyde क्या होता है, फिर बच्चों में स्टार्ट करेंगे Ketone क्या होता है, फिर स्टार्ट करेंगे Carboxylic एसिड क्या होता है। तीनों का बच्चों हम पढ़ेंगे जो है वो क्लासिफिकेशन, कि इसको हम जो है वो क्लासीफाई कैसे करेंगे। तो बच्चों ध्यान देना, हमारा जो पहला स्टार्ट होगा कंपाउंड बच्चों उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे Aldehydes. क्या बोलेंगे बच्चों उसको हम लोग, पहले कंपाउंड को हम बोल देंगे कि पहले हम पढ़ने जा रहे हैं Aldehyde. पहले हम क्या पढ़ेंगे, Aldehyde पढ़ेंगे। देखो हमने जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि Aldehyde क्या होता है, तो आपको बोलना है कि aldehydes are the organic compound in which one hydrogen atom is attached to the one valency and other valency of carbon is satisfied with either hydrogen और अल्काइल ग्रुप और अराइल ग्रुप। तो बच्चों उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोल देंगे Aldehydes. आपको देखो जैसा हमने लिखा है वैसा ही बोलना है कि Aldehyde एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें कार्बन के चारों वैलेंसीज में से दो तो ऑक्सीजन के साथ फिक्स है, एक वैलेंसी जो है वो हाइड्रोजन के साथ फिक्स रहेगा, बाकी जो रिमेनिंग एक वैलेंसी हमारी जो बची हुई है वो या तो हाइड्रोजन से सेटिस्फाइड होगा, या तो वो अल्काइल से सेटिस्फाइड होगा, या तो वो जो है वो अराइल से सेटिस्फाइड होगा। तो इसको हम क्या बोल पाएंगे, Aldehyde बोल पाएंगे। तो हम इसको सिंपली लिख सकते हैं कि सिंपली क्या बोलेंगे कि द कार्बोनिल कंपाउंड्स, क्या बोलेंगे बच्चों, the carbonyl compounds in which in which one valency of carbon, one valency of carbon is satisfied, satisfied with hydrogen and another valency is satisfied either hydrogen, क्या बोलेंगे बच्चों हम लोग इसको, आइदर हाइड्रोजन और हम बोल सकते हैं अल्काइल, या बच्चों हम बोल सकते हैं अराइल ग्रुप। तो उसको हम क्या बोलेंगे, तो उसको हम बोलेंगे Aldehyde. तो आपको बोल देना है कि the carbonyl compound in which one valency of carbon is satisfied with hydrogen and another valency is satisfied with either hydrogen और अल्काइल और अराइल ग्रुप, तो उसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, इसी को हम बोल देंगे Aldehyde. I hope कि बच्चों इतना आपको क्लियर हो गया होगा कि Aldehyde क्या होता है। आपको सिंपली बोल देना है, मैं आपको वापस से रिपीट कर रहा हूँ कि Aldehyde एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है बच्चों जिसमें कार्बन की जो एक वैलेंसी होती है वो तो सेटिस्फाइड होती है जो है वो हाइड्रोजन से, एंड जो रिमेनिंग एक वैलेंसी होती है, जो दूसरी एक वैलेंसी होती है वो जो है वो सेटिस्फाइड होती है आइदर हाइड्रोजन से या तो अल्काइल ग्रुप से या तो बच्चों अराइल ग्रुप से, उसको हम क्या बोल देंगे, Aldehyde जो है वो बोल देंगे। पॉइंट इतना क्लियर हो गया, ये इसका हो गया जो है वो फॉर्मूला। अब देखो बच्चों इसके बाद हमारा जो है वो आता है, ये तुम्हारा हो गया Aldehyde. अब ध्यान देना कि Aldehyde का हमारा जो लिखने का तरीका होगा देखो बच्चों वो ये होगा कि जो हमारा Aldehyde होगा उसमें देखो ये तो ग्रुप बच्चों क्या होगा, फिक्स होगा। हम जब भी लिखेंगे Aldehyde तो देखो ये हमारा ग्रुप क्या होगा, फिक्स होगा। देखो जब भी हम लिखेंगे Aldehyde तो हमारा ये ग्रुप क्या होगा, इसमें जो है वो फिक्स होगा। अब हमको क्या बोलना है कि ये तो हमारा देखो कार्बोनिल रहेगा ही, मतलब कोई भी कंपाउंड कार्बोनिल है उसमें जो है वो दो वैलेंसी कार्बन के तो फिक्स है कि ऑक्सीजन के साथ जो है वो फुलफिल है। आपको दो वैलेंसी का ही सोचना है, तो इसलिए हमने यहाँ पे वन और अनदर लिखा है, हमने चारों वैलेंसी की बात नहीं किया है क्योंकि दो तो ऑलरेडी क्या है बताओ वो के साथ फिक्स है सब में। तो हमको देख लेना यहाँ पे अब क्या होगा, एक तो हमको अब Aldehyde बोलना है तो हम क्या बोलेंगे, one valency of carbon is satisfied with hydrogen. हमको एक तो फिक्स बताओ किसके साथ कर देना है, हाइड्रोजन के साथ, कोई भी हमारा Aldehyde हो तभी वो क्या होगा, Aldehyde होगा। अब आपको ध्यान देना है कि अब इसमें हम बताओ एक साइड क्या लगा सकते हैं, या तो हम लगा सकते हैं hydrogen, another valency satisfied with या तो हाइड्रोजन या तो अल्काइल ग्रुप या तो बच्चों क्या हो जाएगा जो है वो अराइल ग्रुप, या इसको हम जो है वो बेंजीन रिंग जो है वो बोल सकते हैं। ये हमारा हो जाएगा Aldehyde. आप पॉइंट इतना जो है ध्यान देना, ये हमारा हो गया Aldehyde. अब बच्चों इसके बाद जो है वो हमको पढ़ना है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन हमको पढ़ना है जो है वो Aldehydes का। तो आप ध्यान देना, अभी हम पढ़ेंगे, इतना आप नोट करो, फिर हम पढ़ते हैं जो है वो क्लासिफिकेशन ऑफ Aldehydes.
देखो बच्चों अब हमारा जो क्लासिफिकेशन होगा तो इसमें हमको बोलना ये है कि जो Aldehydes होंगे, ठीक है, Aldehydes को हमने जो है वो हाइड्रोकार्बन के पार्ट के बेसिस पे कि हमने जो दूसरी वैलेंसी है कार्बन की वो जो है वो किस ग्रुप से सेटिस्फाइड किया है, हमने उसको किससे फुलफिल किया है, उसके बेसिस पे बच्चों जो है वो हमने Aldehydes को दो पार्ट में जो है वो क्लासीफाई किया है। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे अब हमारा जो है अगला हेडिंग हम बोल सकते हैं हमारा क्या है अभी जो है वो क्लासिफिकेशन, क्या पढ़ेंगे हम लोग, क्लासिफिकेशन ऑफ Aldehydes. क्या बोलेंगे बच्चों हम लोग इसको, classification of aldehydes, classification of aldehydes है। तो हमको बोलना है कि हमने जो है वो Aldehydes को जो है वो हाइड्रोकार्बन के पार्ट के बेसिस पे जो है बच्चों दो पार्ट में जो है वो डिवाइड कर दिया है। पहला हमारा जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा एलिफेटिक एल्डिहाइड। क्या बोलेंगे बच्चों इसको हम लोग जो है वो एलिफेटिक एल्डिहाइड। पहला जो एल्डिहाइड होगा वो क्या होगा, वो जो है वो एलिफेटिक एल्डिहाइड होगा। तो बच्चों एलिफेटिक का मतलब आपको बच्चों यहाँ पे, पे ध्यान देना है, एलिफेटिक का मतलब आपको यहाँ पे ध्यान ये देना है कि हमारा जो हाइड्रोकार्बन का पार्ट है बच्चों, हमारा जो हाइड्रोकार्बन का पार्ट है वो क्या होगा, या तो जो है वो ये अल्किन हो सकता है बच्चों, या तो ये अल्किन हो सकता है, या तो जो है वो क्या हो सकता है, ये अल्काइन हो सकता है। इन तीनों में से कोई भी अगर हम हाइड्रोकार्बन लेंगे तो बच्चों वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा बन जाएगा एल्डिहाइड। आपको ध्यान देना। चलो अब इसको अगर हम समझते हैं एग्जाम्पल से तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो एलिफेटिक एल्डिहाइड होगा वो देखो हमारा स्टार्ट कहाँ से होगा। अब ध्यान दो जैसे हमने एल्डिहाइड को हम कैसे लिखते हैं, सर एल्डिहाइड तो एक कार्बोनिल कंपाउंड है तो उसमें क्या होगा, उसमें सी डबल बॉन्ड ओ तो होगा ही। अब अगर हमको एल्डिहाइड बोलना है तो हमको बताओ किसको फिक्स करना है, हमको फिक्स कर देना है जो है वो हाइड्रोजन को। अब जो दूसरा वैलेंसी कार्बन का है उसे में हमको जो है चेंज करना है। देखो तो हमने अगर जो है स्टार्ट कर दिया बताओ कहाँ से, एच से। ध्यान देना कि ये भी जो है वो एक एलिफेटिक एल्डिहाइड है। ध्यान देना थोड़ा सा ये एक्सेप्शन है, ये पॉइंट आपको नोट करना है कि सर ये जो हाइड्रोजन है ये तो अल्केन भी नहीं है, अल्केन भी नहीं है और जो है वो अल्काइन भी नहीं है। तो आप ध्यान देना फिर भी इसको हम जो है किस में काउंट करते हैं, ये स्टार्टिंग एल्डिहाइड है तो इसको हम एलिफेटिक में ही काउंट जो है वो करेंगे। अब ध्यान देना इसमें जबकि कोई भी अल्काइल जो है वो नहीं है। अब देखो बच्चों इसमें देखना कि अब हम जो है यहाँ पे इसके प्लेस पे हमने एच से तो स्टार्ट कर दिया, अब यहाँ पे हम कोई भी अल्काइल, कोई भी अल्किनाइल, कोई भी अल्काइनाइल ग्रुप हम यहाँ पे जो है वो ले सकते हैं। फॉर सपोज एग्जांपल अगर हम देखते हैं तो हम बोल सकते हैं कि हमने यहाँ पे क्या लिखा बच्चों, देखो हमने यहाँ पे जो है लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, फिर हमने यहाँ पे लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, फिर हमने यहाँ पे लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, तो फिर हमने यहाँ पे लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, हमने ऐसा लिख दिया। अब बोला है हमको अगर इसको बनाना है हमको एल्डिहाइड तो हम पहले क्या करेंगे, एक साइड में तो पहले हम जो है एच को फिक्स रखेंगे, इसको हम जो है चेंज नहीं करेंगे। अब हमको देखना है कि चलो हमने जो है बताओ यहाँ पे क्या बोल दिया, हमने जो है यहाँ पे लगा दिया जो है वो सी एच थ्री। देखो तो अब सी एच थ्री क्या होता है, एक जो है अल्काइल ग्रुप है, ये अल्केन का पार्ट है, तो हमारा ये क्या हो गया, एक जो है एलिफेटिक एल्डिहाइड हो गया। फिर अगर देखो हमने इसमें तो बताओ बच्चों क्या चेंज कर दिया, जो है वो C H two double bond हमने ले लिया जो है वो सी एच। अब दिख रहा है ये पार्ट किसका है, अल्किन का है, लेकिन ये भी क्या है, एक जो है एलिफेटिक एल्डिहाइड है। हमने जो है बच्चों अगर यहाँ पे ले लिया सी ट्रिपल बॉन्ड सी और ये हमारा, तो ये भी क्या हो गया, ये भी जो है हमारा एक एल्डिहाइड हो गया। ये भी कैसा एल्डिहाइड है, एलिफेटिक एल्डिहाइड है। फिर देखो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, हमने जो है यहाँ पे कोई दूसरा मतलब हमने इससे कोई जो है वो बड़ा ग्रुप ले लिया, जैसे अगर हमने सपोज हमने यहाँ पे क्या ले लिया, साइक्लो भी ले लिया, क्या लिया हमने साइक्लो। तो आप ध्यान देना कि जो साइक्लो होगा वो तो हमारा एलिफेटिक नहीं होगा, पर ध्यान देना कि ये जो है वो सिंगल बॉन्ड वाला है, ये भी क्या है साइक्लो अल्केन का टाइप है, तो इसको भी ऐसा जो है वो लिख सकते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि हमारा जो एलिफेटिक अल्केन होगा या हमारा, हमारा जो एलिफेटिक Aldehyde होगा उसमें हमको जो है वो क्या लगाना है, एक वैलेंसी में हमको एच लगाना है, या तो हम कोई अल्काइल लगाएंगे सिंगल बॉन्ड वाला। यहाँ पे और क्या हो सकता है बच्चों, यहाँ पे और आपका ethyl, n propyl, butyl, pentyl, hexyl, या आप यहाँ पे जो है वो आइसो, नियो, टट, कुछ भी आप बच्चों यहाँ पे जो है वो ले सकते हो सिंगल बॉन्ड वाला। सिमिलरली देखो आप यहाँ पे जो है वो डबल बॉन्ड वाला भी कोई आप जो है अल्किन यहाँ पे लगा सकते हो, और आप जो है ट्रिपल बॉन्ड वाला कोई अल्काइन भी यहाँ पे लगा सकते हो। सभी हमारे पास क्या हो जाएंगे, एलिफेटिक जो है वो Aldehydes हो जाएंगे। ये पॉइंट आप इतना जो है ध्यान देना। फिर देखो बच्चों इसके बाद हमारा अब आता है जो दूसरा, दूसरा हमारा जो आएगा बच्चों उसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एरोमेटिक Aldehyde. क्या बोलेंगे इसको हम लोग बच्चों, इसको हम बोल देंगे एरोमेटिक Aldehyde. तो हमारा जो दूसरा होगा वो हमारा होता है एरोमेटिक Aldehyde हमारा होगा। क्या होगा, एरोमेटिक Aldehyde होगा। आपको यहाँ पे ध्यान देना बच्चों कि यहाँ पे जो एरोमेटिक होगा, ठीक है, एरोमेटिक का मतलब सिंपली क्या होता है कि हमको जो है वहाँ पे कोई एरोमेटिक जो है वो रिंग जोड़ देना है। अब जो एरोमेटिक रिंग होगा, एरोमेटिक जो रिंग होगा वो या तो हम सिंपली बेंजीन बोल सकते हैं, या तो हम जो है वो दो फ्यूज रिंग, रिंग ले सकते हैं, या तो हम जो है तीन फ्यूज रिंग ले सकते हैं। बट अब ध्यान देना कि वो थोड़ा एग्जांपल हमारा क्या हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो सिंपली अभी हमको अपने लेवल पे बच्चों ध्यान देना है कि एरोमेटिक का मतलब सिंपली अभी क्या होगा, बेंजीन रिंग होगा। हम फ्यूज रिंग का भी यूज़ जो है उतना नहीं करेंगे, हमको बस यहाँ पे जो है वो सिंगल बेंजीन रिंग हमको यहाँ पे जो है वो यूज़ करना है। और बच्चों इसी बेंजीन रिंग को हम जो है क्या बोलते हैं, इसी को हम जो है वो ए आर भी बोलते हैं। ए आर का मतलब सिंपली क्या होता है, एरोमेटिक रिंग। ये एक एब्रीवेशन है जो कि हम जो है वो बेंजीन रिंग के लिए यूज़ करते हैं। अब चलो देखो, अब बच्चों अगर हमको बनाना है ये एरोमेटिक Aldehyde तो हमको सिंपली क्या बोल देना है, देखो हमको यहाँ पे ये बोल देना है कि हमारा ये देखो क्या हो जाएगा, Aldehyde हो गया। हमने पहले तो बना दिया ये कार्बोनिल ग्रुप। अब अगर इसको हमको बनाना है Aldehyde तो बच्चों हमको क्या फिक्स करना है, ये हमको याद होना चाहिए। हमको पहले एच फिक्स रखना है, हमको पहले एच क्या करना है, फिक्स रख देना है। एच फिक्स करने के बाद अब हमको जो है हमारे पास जो दूसरा हमारा जो साइड है वो साइड में हमको क्या करना है, कोई एरोमेटिक रिंग जो है वो लगा देना है। तो देखो बच्चों हमने क्या किया, अगर जो हमने यहाँ पे सिंपली जो है वो लगा दिया एक जो है वो एरोमेटिक रिंग, सिंपली हमने यहाँ पे क्या लगा दिया, सिंपली देखो हमने यहाँ पे लगा दिया जो है एक एरोमेटिक रिंग। तो ये जो हमारा कंपाउंड हो गया ये भी क्या हो गया, एक एरोमेटिक Aldehyde हो गया। आपको ध्यान देना है कि अगर हमने जो है यहाँ पे डायरेक्टली जो है इसको ना लगाया, पहले हमने लगाया सी एच टू बच्चों, फिर हमने यहाँ पे जो है लगा दिया बेंजीन रिंग, मतलब ये हमने क्या किया, हमने यहाँ पे डायरेक्टली बेंजीन रिंग लगा दिया, यहाँ पर इनडायरेक्ट वे में लगाया। तो आप ध्यान देना तो भी बच्चों ये हमारा क्या होगा, एरोमेटिक Aldehyde ही होगा। ये भी एरोमेटिक Aldehyde है, ये भी एरोमेटिक Aldehyde है, बट इसमें क्या है कि जो सी एच ओ है वो डायरेक्टली अटैच किससे है, बेंजीन रिंग से। ये जो हमारा सी एच ओ होगा वो किससे अटैच होगा, जो है वो बेंजीन रिंग से ही अटैच है, बट वो इनडायरेक्टली वो सी एच टू के थ्रू अटैच है वहाँ पे। ध्यान देना ये भी हमारा क्या होगा, एक जो है वो एरोमेटिक Aldehyde जो है वो हो जाएगा। बच्चों आपको यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे जो है वो और ध्यान दे देना है थोड़ा अच्छे से ध्यान से, कि हमारा ये जो अल्डिहाइड ग्रुप होगा, हमारा ये जो पूरा सी एच ओ होगा, देखो आपको दिख रहा है कि इसमें जो सी एच ओ होगा वो जो है इस कार्बन से जुड़ा है। बच्चों ये हमारा जो कार्बन होगा वो इसमें देखो चारों इसके बॉन्ड सिंगल हैं, और जो सिंगल बॉन्ड वाला कार्बन होता है बच्चों वो होता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड। तो ये भी एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है। यहाँ पे देखोगे तो ये जो कार्बन होगा वो जो है इस सी एस से अटैच्ड है, जिसमें आपको एक पाई बॉन्ड भी दिख रहा है, और जब एक पाई बॉन्ड आता है तो उसका हाइब्रिडाइजेशन बच्चों क्या हो जाता है एस पी टू, ये आप ध्यान देना। यहाँ पे देखोगे तो ये जो हमारा कार्बन होगा, ये जो हमारा पूरा सी एच ओ होगा वो इस कार्बन से अटैच है। तो देखो बच्चों जिसके पास जो है वो ट्रिपल बॉन्ड है, और ट्रिपल बॉन्ड वाला कार्बन क्या होता है, एस पी हाइब्रिडाइज हो जाता है। तो अब ध्यान देना कि जो एलिफेटिक, जो एलिफेटिक हमारा एल्डिहाइड होगा वो उसका जो सी एच ओ ग्रुप होगा वो आइदर एस पी थ्री कार्बन से अटैच हो सकता है, या तो वो double bonded S P two से अटैच हो सकता है, या तो बच्चों वो जो है triple bonded carbon S P से अटैच्ड हो सकता है। सिंगल बॉन्ड वाला कार्बन बच्चों हमेशा एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होता है। डबल बॉन्ड अगर एक आ गया तो वो क्या हो जाएगा, जो है एस पी टू हो जाएगा। एक ट्रिपल बॉन्ड अगर आ गया तो वो जो है वो एस पी हाइब्रिडाइज्ड हो जाएगा। तो ये भी कुछ पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे अगर आप बच्चों हम देखेंगे तो बात कर पाएंगे कि हमारा ये जो सी एच ओ पूरा होगा, देखो वो जो है वो इस रिंग के कार्बन से अटैच है। देखो बच्चों ये जो कार्बन है देखो वो भी जो है एक डबल बॉन्ड से अटैच्ड है, तो बच्चों ये भी कार्बन क्या हो जाएगा, ये कार्बन जो होगा वो एस पी टू हाइब्रिडाइज हो जाएगा। बट ध्यान देना कि ये जो हमारा कार्बन होगा इसमें आपको दिख रहा है ये सिंगल बॉन्ड है, आगे भी सिंगल बॉन्ड है, और दो हाइड्रोजन का भी बेटा यहाँ पे बॉन्ड्स क्या होंगे, सिंगल होंगे, तो इसके वजह से हमारा क्या हो जाएगा, ये जो है वो एस पी थ्री हो जाएगा। पॉइंट इतना क्लियर है? देखो बच्चों आपको जो है इसमें रटना इसको नहीं है, आपको समझ लेना है कि हमारा जो सी एच ओ ग्रुप है, हमारा जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है वो जो है वो कौन से टाइप के कार्बन से कनेक्टेड है। वो जो है वो एस पी थ्री से कनेक्टेड है, वो एस पी टू से कनेक्टेड है, या बच्चों वो जो है वो एस पी से कनेक्टेड है। हम सर कैसे पहचानेंगे, सिंपल आपको याद रखना है, अगर कार्बन जो है वो चारों सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है तो वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है। कार्बन में अगर एक जो हमको पाई बॉन्ड, एक हमको डबल बॉन्ड दिख गया एक, तो वो क्या हो जाएगा, एस पी टू हाइब्रिडाइज हो जाएगा। अगर जो है कार्बन ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ गया तो बच्चे वो क्या हो जाएगा, वो एस पी हाइब्रिडाइज्ड हो जाएगा। इसके बेसिस पे आप जो है इसका पूरा S P three, S P two और एस पी कंक्लूड जो है वो कर सकते हो। पॉइंट इतना क्लियर है बच्चों। ये देखो हमारा हो गया जो है वो एल्डिहाइड, जिसका बच्चों नाम होता है एरोमेटिक एल्डिहाइड। तब ध्यान देना कि हमने पढ़ लिया पूरा एल्डिहाइड क्या होता है बच्चों, हमने एल्डिहाइड का जो है वो दो क्लासिफिकेशन भी देख लिया, एक हमारा होगा एलिफेटिक एल्डिहाइड और एक हमारा हो जाएगा एरोमेटिक एल्डिहाइड। एलिफेटिक का बच्चों सिंपल मीनिंग है कि या तो जो है उसका एक वैलेंसी या तो अल्काइल कोई ग्रुप हो, या कोई डबल बॉन्ड वाला अल्किनाइल ग्रुप हो, या बच्चों कोई जो है वो ट्रिपल बॉन्ड वाला अल्काइनाइल ग्रुप हो, तो उसको हम सिंपली क्या बोल देंगे, एल्डिहाइड का जो है वो क्लासिफिकेशन बोल सकते हैं। बच्चों इतना आप जो है नोट करो। फिर बच्चों हम इस भी देखते हैं जो है वो Ketones का क्लासिफिकेशन। देखो बच्चों तो अभी Ketones में जो है वो हम सिंपली ये बोल देंगे कि जैसे बच्चों हमने देखो एल्डिहाइड को, जैसे हमने Aldehydes को दो पार्ट में जो है वो डिवाइड किया, सिमिलरली बस उसी तरह से हम क्या करेंगे जो है वो Ketones को भी जो है वो डिवाइड करेंगे जो है वो दो पार्ट में। ध्यान देना सिमिलर वहाँ पे टाइप होगा, हम तो इसको यहाँ से इरेज करते हैं, चेंज कर देते हैं बच्चों, क्योंकि हमारा एल्डिहाइड का हो गया। अब बच्चों हमारा यहाँ पे क्या बचा हुआ है, क्लासिफिकेशन किसका बचा है, Ketones का बचा है। तो हमने जो है यहाँ पे किसका लिख दिया, अभी Ketones का लिख दिया, Ketones का क्लासिफिकेशन। सिंपल बच्चों हम यहाँ पे मतलब बोल देंगे कि आ, आप जो है यहाँ पे जो है बेटा क्लासिफिकेशन से पहले इसका लिख लो जो है वो कीटोन पहले क्या होता है, क्योंकि हमने Aldehyde देखा था, फिर Aldehyde का था क्लासिफिकेशन। अब बच्चों हमको यहाँ पे देख लेना है जो है वो Ketones, क्या देखना है हमको, Ketones देख लेना है, Ketones क्या होता है। Then after बेटा उसका हम क्या पढ़ेंगे, क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। अब देखो हमने ये सब देखो यहाँ पे लिखा हुआ कीटोन आपको समझाने के लिए। देखो यहाँ पे क्या लिखा है हमको, यार कीटोन जो है वो एक ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड है बच्चों जिसमें कार्बन की जो एक वैलेंसी है, या बोल सकते हैं कार्बन की जो दोनों वैलेंसी है, या तो वो अल्काइल से होगी सेटिस्फाइड, या तो दोनों वैलेंसी कार्बन के जो है वो अराइल से सेटिस्फाइड होगी, या तो एक अल्काइल और एक अराइल से होगी, होगी सेटिस्फाइड। तो बच्चों उसको हम क्या बोलेंगे, Ketones बोलेंगे। देखो सिंपली आप यहाँ पे देखो इसको लिख सकते हो Ketones क्या होगा, तो बच्चों आपको सिंपली बोलना है कि द कार्बोनाइल कंपाउंड्स, क्या बोलोगे, the carbonyl compounds in which both valency of carbon, both valency of carbon. बच्चों आप ध्यान देना कि हम दोनों वैलेंसी का मतलब क्या कर रहे हैं, हम जो है कार्बन की जो, जो दो वैलेंसी है वो तो हमेशा ओ के साथ फुलफिल है, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। जो रिमेनिंग दो बचे हुए चार में से हम उसकी बात कर रहे हैं। तो आपको ध्यान देना है the carbonyl compound in which both valency of carbon atom is satisfied with either, either two alkyl, और हम बोल सकते हैं जो है वो टू अराइल, या हम बोल सकते हैं जो है वो one alkyl and one aryl group, one aryl group, तो उसको आप क्या बोलते हो बेटा, is called ketone. समझे पॉइंट इतना? इसको हम क्या बोल देंगे, कीटोन बोल देंगे। समझे ना, हमने ये बताया कि the carbonyl compound in which both valency of carbon atom is either satisfied with two alkyl और टू अराइल, या हम बोल सकते हैं वन अल्काइल वन अराइल। देखो हमने यहाँ बोला है कि Ketones are the organic compound, या हम बोल सकते हैं the carbonyl compound in which both valency of carbon are satisfied with either two alkyl और टू अराइल और one alkyl one aryl, one alkyl one aryl, तो उसको हम क्या बोल देंगे, कीटोन बोल देंगे। हमको सिंपल ये बात जो है ध्यान देना है। अब देखो इसी के बच्चों हम देखो यहाँ पे एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं कि अगर हमको बनाना है कीटोन, और बच्चों कीटोन क्या है, एक जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड्स है, तो पहले तो उसमें जो है वो ये ग्रुप देखो प्रेजेंट होगा ही, हमको पहले इसको जो है क्या करना है, जो सिंपली लिख लेना है। हमने इसको लिख लिया। अब देखो हमने के हमको यहाँ पे मतलब क्या कर देना है, हमको जो है कार्बन के देखो यहाँ पे दिख रहा है कि जो दो वैलेंसी है वो तो ओ के साथ फुलफिल है, दो बचा हुआ है, हमको वही दो वैलेंसीज को जो है क्या करना है, या तो जो है वो दो अल्काइल से, या तो जो है दो अराइल से, या तो बच्चों जो है वो वन अल्काइल से और वन अराइल से क्या कर देना है, जो है वो फुलफिल कर देना है, सेटिस्फाइड कर देना है, तो वो क्या बन जाएगा, एक जो है कंप्लीट कीटोन जो है वो बन जाएगा। चलो अब यहाँ पे करते हैं।
देखो बच्चों हमने यहाँ पे क्या किया, हमने जो है यहाँ पे लगा दिया एक सी एच थ्री, बच्चों हमने यहाँ पे लगा दिया क्या एक सी एच थ्री। तो आपको दिख रहा है क्या हमने दोनों वैलेंसीज को जो है वो मिथाइल ग्रुप से, से किया सेटिस्फाइड, और जो मिथाइल ग्रुप होता है बच्चों वो जो है वो एक अल्काइल ग्रुप होता है, तो हमारा एक जो है क्या बन गया, एक कीटोन बन गया। फिर हम बोल सकते हैं कि चलो हमने जो है बच्चों दोनों साइड में क्या ले लिया, हमने दोनों साइड में जो है वो रिंग ले लिया। देखा आपको हमने जो है दोनों साइड में क्या ले लिया, रिंग ले लिया। तो आपको दिख रहा है कि हमने अभी क्या किया, हमने कार्बन की जो दोनों वैलेंसी थी उसको हमने जो है वो अराइल ग्रुप से, हमने उसको जो है एरोमेटिक रिंग से, बेंजीन रिंग से जो है वो सेटिस्फाइड पूरा जो है वो कर दिया। तो ये भी क्या बन जाएगा, एक कीटोन बन जाएगा। चलो फिर देखो हमारा यहाँ पे क्या होगा, जो है ये हमारा जो कीटोन होगा उसमें क्या होगा बेटा, हमने यहाँ पे क्या लगा दिया, हमने जो है यहाँ पे लगा दिया एक जो है वो सी एच थ्री, तो हमने ये साइड में लगा दिया एक जो है वो बेंजीन रिंग। तो आपको दिख रहा है हमने यहाँ भी जो है वो कार्बन की दोनों वैलेंसी को सेटिस्फाइड किया है, बट, बट आप ध्यान देना बच्चों के यहाँ पे हमारा क्या है, एक बेंजीन रिंग है, एक यहाँ पे अराइल ग्रुप है, दूसरा यहाँ पे जो है वो एक अल्काइल ग्रुप है, एक वहाँ पे क्या है सी एच थ्री है। ये पॉइंट आप ध्यान देना। चलो फिर देखो बच्चों हम यहाँ बोल सकते हैं कि ये भी हमारा क्या है, कीटोन है। तो हम बोल सकते हैं कि चलो हमने क्या किया, हमने जो है एक साइड में लगा दिया जो है सी एच थ्री, और जो हमने एक साइड में लगा दिया जो है वो C H two C H three, मतलब हमने दोनों वैलेंसीज को अल्काइल ग्रुप से ही सेटिस्फाइड किया है, बट ये टाइम पे जो अल्काइल ग्रुप बच्चा है वो क्या है, डिफरेंट है। यहाँ पे देखो दोनों अल्काइल सेम था, दोनों क्या था, मिथाइल था, यहाँ पे जो है क्या है, दोनों डिफरेंट है, एक मिथाइल है और एक बच्चों क्या है, इथाइल है। इस तरह से आप जो है बच्चों बहुत सारे जो है वो Ketones का स्ट्रक्चर जो है लिख सकते हो। सिंपली आपको ये करना है, पहले लिख लेना है सी डबल बॉन्ड ओ, दो वैलेंसी फ्री है। अब वहाँ पे आप अलग अलग ग्रुप्स को जो है वो जोड़ते जाओ, आपका वो Ketones बनता जाएगा। Aldehyde आपको बनाना था पहले, तो आपने क्या किया था, अगेन आपने सी डबल बॉन्ड ओ लिखा, दो वैलेंसी फ्री है, एक तो एच के साथ फिक्स रहेगी, वो हमको चेंज नहीं करना है, तो दूसरी वैलेंसी होगी बच्चों उसको हमको क्या करना है, चेंज करना है। आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, एच से, हाइड्रोजन लगाओ, फिर इससे ऊपर मिथाइल लगाओ, इथाइल लगाओ, प्रोपाइल लगाओ, साइक्लिक कोई रिंग लगाओ, बेंजीन लगाओ, वो चेंज होता जाएगा पूरा। क्लियर है बच्चों इतना? चलो इतना पॉइंट आप जो है नोट करो। फिर देखो बच्चों अब हमारा इसके बाद आता है क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ Ketones. तो आपको इसमें बोल देना है कि जैसे सर हमने Aldehyde को, जैसे हमने Aldehyde को जो है वो दो पार्ट में डिवाइड किया, एक हमारा था एलिफेटिक, एक हमारा था एरोमेटिक। सिमिलरली बच्चों उसी तरह से हम जो है वो कीटोन को भी क्या करेंगे, जो है वो दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला हमारा होगा जो है वो एलिफेटिक और दूसरा हमारा होगा एरोमेटिक। तो हम सिंपली यहाँ बोल सकते हैं कि हमारा बच्चों जो क्लासिफिकेशन है, क्या हमारा है, जो हमारा क्लासिफिकेशन है किसका, क्लासिफिकेशन ऑफ Ketones का, वो भी जो है वो Aldehyde के जैसा ही है। बस यहाँ पे हम देखते हैं थोड़ा बहुत क्या चेंजेस हमको मिलते हैं। तो बच्चों हमारा ये हो गया क्लासिफिकेशन ऑफ जो है वो Ketones. तो हमको बोल देना है कि हमने जो है वो Ketones को भी क्या किया है, हाइड्रोकार्बन के पार्ट के बेसिस पे कि हमने कौन सा हाइड्रोकार्बन लिया है, अल्केन लिया है, अल्काइन या अल्कीन या एरोमेटिक क्या लिया हमने, उसके बेसिस पे हमने Ketones को भी बच्चा जो है वो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहला हमारा बच्चा जो पार्ट था वो हमारा क्या था, वो हमारा सिंपली था Aldehyde के जैसा हमारा एलिफेटिक कीटोन था। क्या था बच्चों बोलो, हमारा जो है ये एलिफेटिक जो है वो कीटोन है। कौन सा कीटोन होगा, एलिफेटिक कीटोन होगा।
भाई समझ में आ रहा है? पीछे वालों समझ में आ रहा है कि नहीं? सबको आ रहा है पक्का? समझा क्या? बोलो भाई। भाई देखो पढ़ लिख लो कुछ, नहीं तो ज़िंदगी में वो भी नहीं रहेगी और ये भी नहीं रहेगा, समझे? चलो तो बेटा देखो हमारा ये हो गया जो है वो एलिफेटिक कीटोन। हाँ एलिफेटिक जो हमारा हो गया कीटोन, जैसे हमने एलिफेटिक Aldehyde देखा था। देखो तो इसमें बच्चों अब जो है वो एलिफेटिक हमारा जो कीटोन होगा उसमें आपको जो है वो ध्यान ये देना है कि हमें हमारे इसमें क्या करना है। देखो हमने आपको बताया भी कि एलिफेटिक का बच्चों, देखो एलिफेटिक का बच्चों मीनिंग ये होता है कि जो हमारा हाइड्रोकार्बन का पार्ट है, अभी मैंने बताया वो क्या होना चाहिए, अगेन या तो बच्चों वो अल्किन होना चाहिए, या तो वो जो है वो अल्कीन, या बच्चों हम बोल सकते हैं कि वो क्या होना चाहिए, अल्काइन होना चाहिए। अगर वो अल्केन अल्किन अल्काइन होगा तभी हम बोलेंगे कि वो हमारा क्या है, एलिफेटिक जो है होगा, अदरवाइज नहीं होगा। देखो अब हमको यहाँ पे क्या करना है, जब हमको बनाना है एलिफेटिक कीटोन तो हम जो है बेटा सिंपल यहाँ बोल सकते हैं कि हमारा जो ये जो एलिफेटिक कीटोन होगा उसमें तो या तो अल्केन होगा या तो अल्किन या तो अल्काइन। अब बच्चों हमने क्या किया है कि हमारा जो एलिफेटिक था, ध्यान देना, हमारा ये जो एलिफेटिक था हमने जो है वो एलिफेटिक को वापस से जो है वो डिवाइड कर दिया है जो है वो दो पार्ट्स में, ठीक है। हमने एलिफेटिक कीटोन को वापस से डिवाइड किया। आपको पता है कि एलिफेटिक का मतलब यहाँ पे क्या होगा, या तो हम जो है यहाँ पे लेंगे जो है वो अल्काइल ग्रुप दोनों साइड में, या बच्चों हम यहाँ पे जो है वो ले सकते हैं अल्किनाइल, या बच्चों हम यहाँ पे ले सकते हैं अल्काइनाइल, अल्किनाइल, अल, अल्के, अल्काइल, अल्किनाइल, और यहाँ बोल सकते हैं इसको जो है वो अल्काइनाइल। अब हम बोल सकते हैं यहाँ पे हमने क्या किया है, जो हमारा एलिफेटिक कीटोन होगा उसको बच्चों हमने क्या किया है, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहला हमारा जो रहेगा वो बेटा हमारा रहेगा सिंपल कीटोन, क्या बोलेंगे, सिंपल कीटोन, या बच्चों जो है इसको हम बोल सकते हैं जो है वो सिमेट्रिकल कीटोन, क्या बोलेंगे, सिमेट्रिकल जो है वो कीटोन बोल देंगे। थोड़ा सिंपल और सिमेट्रिकल का बच्चों जो है मीनिंग ये होता है कि हमारा, ध्यान देना, हमारा ये जो कीटोन ग्रुप हमने जो लिखा है, जो हमारा लिखा है हमने आर, दोनों साइड में जो आर ग्रुप है बच्चों, जो हमने ये आर लिखा है, आर डैश लिखा है, दोनों जो है वो क्या होने चाहिए बच्चों, सेम होने चाहिए। अगर कीटोनिक ग्रुप में सी डबल बॉन्ड के क्रॉस दोनों हमने जो अल्काइल लिखा है या जो हमने अराइल भी लिखा है, नहीं अराइल तो यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि हम पढ़ रहे हैं एलिफेटिक, तो हमको ध्यान देना है कि दोनों जो अल्काइल ग्रुप होगा बच्चों अगर वो सेम होगा तो उसको हम क्या बोल देंगे, उसको हम बोल देंगे हमारा वो सिमेट्रिकल कीटोन है, हमारा वो सिंपल कीटोन है। चलो इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। देखो जो हमने यहाँ पे जो है वो लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ। अब देखो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, हमने लिख दिया सी एस थ्री, तो इस साइड हमने क्या लिख दिया सी एस थ्री। आपको दिख रहा है कि इस जो है वो सी डबल बॉन्ड ओ के क्रॉस दोनों हमारे पास जो अल्काइल है वो सेम है, दोनों मिथाइल है, तो हमारा ये कीटोन क्या हो जाएगा, ये जो है वो सिंपल कीटोन हो जाएगा, ये सिमेट्रिकल कीटोन हो जाएगा। बच्चों आप एक बात ध्यान देना कि हमने अभी तक जितने भी एग्जाम्पल्स लिखे हमने जो है वो किसी का नाम नहीं लिखा। बट ध्यान देना कि हम नाम क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि अभी तक हम ये मान के चल रहे हैं कि हमको इस चैप्टर का जो है वो नेमिंग नहीं आता। तो हम जब अभी अगले सेक्शन में अपना बच्चा जो है वो क्लासिफिकेशन पढ़ने के बाद हम जब नेमिंग पढ़ेंगे, हम जब नेमिंग सीख लेंगे, तब बच्चों हम जो है वो सभी कंपाउंड्स की नेमिंग जो है वो लिखेंगे। तो आप वो टाइम पे तुरंत क्या करना है कि अपने नोटबुक में जैसे ही आपको नेमिंग आ जाएगा, आप सीख लोगे, तुरंत आप जो है वो जितने एग्जाम्पल्स लिखे हैं वहाँ पे आप जो है वो नेमिंग लिख सकते हो। तब तक के लिए आप एक काम करना कि आप जो भी कंपाउंड लिख रहे हो उसके बगल में थोड़ा सा स्पेस छोड़ के रखना, ताकि आप वहाँ पर जो है वो बाद में नेम को फिल कर सको, तो आपको बेटर अच्छे तरीके से आपको जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। चलो अब देखो बच्चों, हमने यहाँ पे क्या लिखा, दूसरा कंपाउंड जो है वो लिखा। हमने यहाँ पे क्या किया, देखो हमने जो है बच्चों यहाँ पे लगा दिया सी एस टू और हमने यहाँ पे लगा दिया सी एस थ्री और यहाँ पे हमने क्या लगा दिया सी एस टू और सी एस थ्री। तो बच्चा ये भी हमारा जो कीटोन है वो क्या हो जाएगा, ये भी सिमेट्रिकल है, क्योंकि देखो दोनों साइड में ग्रुप क्या है जो है वो सेम है। तो आपको ध्यान देना है कि जब कार्बोनिल ग्रुप के क्रॉस दोनों साइड में ग्रुप जो है वो सेम रहेंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे, सिमेट्रिकल कीटोन वो बोल देंगे, या बच्चों उसको हम बोल देंगे सिंपल कीटोन। आप ध्यान देना, देखो यहाँ पे ये भी अल्काइल है और ये भी हमारा क्या है अल्काइल है, मतलब ये अल्काइल का पार्ट है। देखो बच्चों सिमिलरली अगर हम जो है यहाँ पे यूज़ कर देंगे जो है वो, अगर हमने जो है यहाँ पे अगेन लिखा आपका जो है ये कार्बोनाइल, देखो अब अगर हमने ये साइड में लगा दिया C S double bond C S two, तो हमने यहाँ पे लगा दिया C S double bond C S two. आपको दिख रहा होगा कि हमने जो है इन दोनों के क्रॉस में क्या लगाया है, सेम ग्रुप लगाया है बच्चों, इसका नाम होता है विनाइल ग्रुप। आप एक बार रिकॉल करो, हमने क्या बोला है कि जो C H two double bond C H और सिंगल बॉन्ड है उसको हम क्या बोलते हैं, विनाइल बोलते हैं। देखो तो हमने दोनों साइड में क्या लगाया है, विनाइल लगाया है, तो हमारा ये क्या होगा, ये भी जो है हमारा सिमेट्रिकल कीटोन जो है वो हो जाएगा। इसमें देखो बच्चों हमको ध्यान देना है कि अगर हमने जो है वो ये कीटोन लिखा, तो अब अगर हमने जो है दोनों साइड में कुछ ऐसा ग्रुप लगा दिया, देखो ये भी क्या है अलाइल है, और देखो जो हमने ये साइड में क्या लिखा अलाइल, तो आपको दिख रहा है कि दोनों साइड में क्या है हमारा जो है वो सेम ग्रुप है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये भी हमारा जो है वो सिमेट्रिकल कीटोन हो जाएगा। देखो दोनों साइड में सब में ग्रुप आपको जो है वो सेम दिख रहा है, तभी कीटोन कैसा होगा, सिमेट्रिक होगा। ऐसा ही बच्चों आप जो है वो ट्रिपल बॉन्ड वाला जो है वो कोई भी एग्जांपल ले सकते हो जिसमें दोनों साइड में ट्रिपल बॉन्ड के जो ग्रुप्स हैं, साइड चेन्स हैं, वो क्या हो, सेम हो, तो भी आपका क्या हो जाएगा जो है वो सिमेट्रिकल जो है या सिंपल आपका जो है कीटोन हो जाएगा। चलो बच्चों देखो अब इसी तरह से इसमें जो दूसरा हमारा होता है बच्चों वो हमारा क्या होता है, हमारा होता है मिक्स्ड कीटोन, या बच्चों उसको हम बोलते हैं अनसिमेट्रिकल। क्या बोलेंगे, मिक्स्ड कीटोन, या बच्चों उसको हम जो है बोलते हैं अनसिमेट्रिकल कीटोन। आप पॉइंट इतना जो है ध्यान देना कि मिक्स और अनसिमेट्रिकल क्या होगा। तो आपको देखो यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर बच्चों हमने यहाँ पे देखो लिख दिया ये कीटोन, और कीटोन में हमने क्या किया, हमने दोनों साइड में लगा दिया जो है वो आर डैश और हमने यहाँ पे लगा दिया आर। तो आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे जो आर और आर डैश होगा बच्चों वो क्या होगा जो है वो सिमिलर नहीं होगा, वो दोनों को जो है वो बराबर नहीं होंगे, इक्वल नहीं होंगे। सो बच्चों ऐसे Ketones को हम क्या बोलेंगे, ऐसे Ketones को हम बोलते हैं जो है वो मिक्स्ड कीटोन, या उसको हम बोलते हैं अनसिमेट्रिकल कीटोन। क्या बोलेंगे इसको हम लोग, अनसिमेट्रिकल, और उसको हम जो है वो बोल सकते हैं मिक्स्ड कीटोन।
पॉइंट इतना क्लियर है क्या सबको? अरे बोलो भाई, समझा कि नहीं समझा? चलो अब इसका अगर हम समझते हैं बच्चों, देखो एग्जाम्पल, तो हम एग्जाम्पल में बोल सकते हैं कि पहले हमको देखो यहाँ पे लिख लेना है सी डबल बॉन्ड ओ, हमने भी देखो फिर यहाँ पे क्या लिख लिया, सी डबल बॉन्ड ओ। अब हमको दोनों साइड में बच्चों ऐसा ग्रुप लगाना है जो कि इक्वल ना हो, तो देखो हम यहाँ पे लगा सकते हैं। देखो हमने इस साइड में क्या अटैच कर दिया, मिथाइल, तो बच्चों हम ये साइड में क्या लगा देंगे, इथाइल। देखो कीटोन के एक साइड में क्या है, इथाइल है, मिथाइल है, तो बच्चों वो कीटोन हमारा कैसा हो जाएगा, कीटोन हो जाएगा मिक्स्ड, या बच्चों कीटोन हो जाएगा अनसिमेट्रिकल, दोनों जो है क्या है, डिफरेंट है। फिर देखो बच्चों हमने यहाँ पे सेकंड ग्रुप लिखा हुआ है, इसमें भी क्या करना है हमको, हमने देखो यहाँ पे लगा दिया जो है वो एक सी एस थ्री, बच्चों देखो हमने ये वो साइड में लगा दिया जो है वो सी एस टू और सी एस थ्री, ये मिथाइल है और ये क्या है, एन प्रोपाइल है। यहाँ पे मिथाइल था, ये क्या था बताओ बच्चों, इथाइल था। तो हमको दिख रहा था कि carbon C double bond O के क्रॉस दोनों हमारा जो रहेगा ग्रुप वो क्या होगा, जो है वो सेम रहे, मतलब हमारा वो डिफरेंट रहेगा, तो हमारा ये हो जाएगा मिक्स्ड और अनसिमेट्रिकल कीटोन। इसको पॉइंट समझा क्या बच्चों इतना? चलो आप इसको नोट करो फटाफट, सब लोग नोट करो। चलो समझ, अब देखो ये आपका बच्चों ये तो आपका हो गया जो है एलिफेटिक कीटोन, ये तो हमारा हो गया जो है एलिफेटिक, जिसमें बच्चों हमने देखो एक पढ़ा जो है वो, अ, सिंपल और सिमेट्रिकल, दूसरा हमने पढ़ा जो है मिक्स्ड और अनसिमेट्रिकल पढ़ा। अब देखो बच्चों इसका इसमें जो सेकंड टाइप होता है कीटोन का बच्चों, वो हमारा क्या होगा, वो हमारा हो जाएगा एरोमेटिक कीटोन। कौन सा कीटोन होगा, एरोमेटिक कीटोन होगा, जिसमें क्या करना है हमको, कार्बन की बच्चों जो दोनों वैलेंसी है उसमें हमको ऐड करना है एरोमेटिक रिंग। क्या हम ऐड करेंगे, एरोमेटिक रिंग, कम से कम एक तो ऐड करेंगे ही, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा जो है वो एरोमेटिक कीटोन जो है हो जाएगा। तो चलो इसका अब दूसरा जो क्लासिफिकेशन होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, जो हो जाएगा एरोमेटिक कीटोन। क्या होगा वो, एरोमेटिक कीटोन जो है हो जाएगा। आपको ध्यान देना है कि हमारा जो एरोमेटिक कीटोन होगा बच्चों उसमें हम क्या करेंगे, पहले तो हम लिख लेंगे सी डबल बॉन्ड ओ, और इसमें ध्यान देना है कि हमारा इसमें क्या होगा, या तो हम जो है बच्चों एक साइड लिखेंगे जो है वो आर और एक साइड हम क्या लिखेंगे ए आर। ए आर का मतलब क्या होगा बच्चों, बेंजीन रिंग। या तो हम देखो बच्चों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन ये कर सकते हैं कि हमने जो है वो दोनों ही साइड में क्या लिख दिया, हमने दोनों ही साइड में जो है एरोमेटिक रिंग लगा दिया, तो हमारा क्या हो जाएगा, एरोमेटिक, एरोमेटिक हमारा जो है वो कीटोन हो जाएगा। चलो बच्चों इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। देखो तो अगर एग्जाम्पल से इसको हम समझेंगे तो देखो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, तो हमने यहाँ पे पहले जो है वो लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, तो बच्चों हमने यहाँ पे लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, और हम देखो हमने यहाँ पे लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ। अब आपको दिख रहा होगा बच्चों हमने यहाँ पे क्या किया, अगर हमने देखो एक साइड में अटैच कर दिया जो है वो सी एस थ्री, तो देखो बच्चों हम दूसरे साइड में क्या अटैच कर देंगे, ये बेंजीन रिंग। तो आपको देखो ये इससे मैच कर रहा है, एक साइड में अल्काइल है और एक साइड में हमारा क्या हो जाएगा जो है बेंजीन रिंग हो जाएगा। तो ये हमारा क्या है, एक एरोमेटिक कीटोन है। अब देखो बच्चों हम फिर क्या करेंगे, हम जो है देखो दोनों साइड में हमने क्या किया, हमने जो है एरोमेटिक रिंग लगा दिया।
जो हमने दोनों साइड में क्या लगा दिया, एरोमेटिक रिंग लगा दिया, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा जो है वो एरोमेटिक Ketone हो जाएगा। तो हमको दिख रहा है कि यहाँ पे हमने क्या लगा दिया बच्चों जो है वो एक एरोमेटिक रिंग और ये एक जो है अल्काइल, इससे मैच हुआ, ये भी एक एरोमेटिक Ketone है। हमने दोनों साइड में रिंग लगा दिया, ये भी हमारा क्या होगा, एक एरोमेटिक Ketone हो जाएगा। अब बच्चों आपको जो है यहाँ पे ध्यान दे देना है कि अगर देखो हमने यहाँ पे क्या किया, हमने एक लगा दिया जो है सी एच थ्री, और बच्चों जो दूसरा हमारा साइड था वहाँ पे हमने लगाया सी एच टू, then फिर हमने लगा दिया जो है वो ये बेंजीन रिंग। तो आपको ध्यान देना है ये भी एक क्या होगा जो है वो एरोमेटिक Ketone होगा। मीन्स बच्चों क्या हुआ इसका कि अगर आपको जो है वो Ketone में कोई भी एक बेंजीन रिंग या आपको एरोमेटिक रिंग दिखता है तो आप जो है सिंपल बस ध्यान नहीं देना कि वो हमारा जो Ketone है वो कैसा Ketone होगा, वो हमारा जो है वो एरोमेटिक Ketone जो है हो जाएगा। अब ध्यान देना बच्चों आप जो है वो एरोमेटिक में भी आप जो है वो सिमेट्रिकल बोल सकते हो। जैसे देखो हमने बोला है कि हमारा देखो ये सेकंड वाला जो Ketone है, आपको दिख रहा है कि Ketone के साइड में देखो दोनों साइड में जो है वो रिंग का टाइप सेम है, दोनों बेंजीन रिंग है, तो ये भी हमारा जो है एक सिमेट्रिकल एरोमेटिक Ketone हो सकता है। बाकी हमारे जो दोनों है वो सब क्या है जो है वो अनसिमेट्रिकल एरोमेटिक Ketones है। तो एरोमेटिक Ketone से बच्चों जो है वो सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल हो सकते हैं। हमको बस ध्यान नहीं देना है कि सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल के लिए हमको जो है वो कार्बोनिल ग्रुप के दोनों साइड में जो ग्रुप दिखने चाहिए वो सेम दिखने चाहिए, तो सिमेट्रिकल होगा, डिफरेंट दिख गया तो वो क्या हो जाएगा जो है वो अनसिमेट्रिकल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इतना पॉइंट देखो आप नोट करो, ये हमारा हो गया जो है वो Ketones का जो है वो क्लासिफिकेशन। तो हमारा Aldehydes देख लिया हमने, Aldehydes क्या होगा उसका क्लासिफिकेशन क्या होगा, फिर हमने देख लिया Ketones क्या होगा उसका जो है क्लासिफिकेशन क्या होगा। अब देखो बच्चों हमारा इसके बाद जो नेक्स्ट इसमें आता है, नेक्स्ट हमारा बच्चों जो आएगा कार्बोनिल में वो हमारा आएगा, नेक्स्ट बच्चों हमारा जो आएगा वो आ जाएगा इसमें जो है वो Carboxylic एसिड। क्या आएगा बच्चों, नेक्स्ट हमारा इसमें आ जाएगा Carboxylic एसिड। तो देखो अब अगर हम बात करेंगे बच्चों जो है वो इसमें Carboxylic एसिड का, किसकी हम बात कर रहे हैं बच्चों, Carboxylic एसिड का। देखो हम जब भी बात करेंगे बच्चों जो है वो Carboxylic एसिड का, तो आपको इतना पॉइंट जो है इतना ध्यान देना है कि जैसे Aldehyde और Ketones एक कार्बोनिल कंपाउंड्स हैं, वैसे हमने बच्चों बोला है कि जो Carboxylic एसिड होगा वो भी क्या होगा, एक जो है वो कार्बोनिल कंपाउंड्स होगा। तो मैंने आपको बताया है कि जो Carboxylic एसिड होगा उसमें क्या होगा कि ये जो सी डबल बॉन्ड ओ होगा, इसमें तो देखो दो वैलेंसी तो हो गई फिक्स ओ के साथ, हमेशा फिक्स रहेगा ये। जो दो वैलेंसी है इसमें हमको क्या करना है, Aldehyde के तरह ही हमको यहाँ पे क्या फिक्स करना है, एक ओ एच फिक्स करना है। जो हमने Aldehyde में क्या फिक्स किया था, एच फिक्स किया था, हमको जो है वो Carboxylic एसिड में हमको क्या करना है, एक साइड में ओ एच को हमको जो है वो फिक्स रखना है, तो हमारा एक ग्रुप क्या बन जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच बन जाएगा। बाकी बच्चा हमारा जो एक साइड होगा उसमें हमको स्टार्ट कहाँ से करना है, एच से हमको जो है स्टार्ट करना है। या तो एक साइड में एच होगा, या तो एक साइड में जो है वो क्या होगा, अल्काइल ग्रुप कोई होगा, या तो एक साइड में जो है कोई भी एक जो है एरोमेटिक रिंग होगा, तो हमारा वो क्या बन जाएगा, Carboxylic एसिड बन जाएगा। तो देखो बच्चा हम इसको सिंपली डिफाइन कर सकते हैं कि दी कार्बोनाइल कंपाउंड्स, जैसे हमने Aldehyde Ketones को किया तो हम बोल सकते हैं कि the carbonyl compounds in which in which one valency of carbon atom is satisfied O H हम बोल सकते हैं ना हाइड्रोक्सिल ग्रुप, एक जो वैलेंसी होगा वो तब वो किससे सेटिस्फाइड होगा, किससे फुलफिल होगा, ओ एच से। और जो ओ एच को हम बोलते हैं हाइड्रोक्सिल ग्रुप, क्या बोलेंगे, हाइड्रोक्सिल ग्रुप। और बच्चों हम बोल सकते हैं एंड अनदर, अनदर मतलब कि जो बता हमारा जो दूसरी वैलेंसी है, and another valency is satisfied, and another valency is satisfied with, हम बोल सकते हैं बच्चों देखो यहाँ पे आइदर हाइड्रोजन और हम बोल सकते हैं कि अल्काइल, और बच्चों हम बोल सकते हैं जो है वो अराइल ग्रुप। तो बच्चों उसको हम क्या बोल देंगे, उसको हम बोल देंगे कार्बोक्सिलिक एसिड। सिंपली अगर आपको कोई पूछता है व्हाट इज कार्बोक्सिलिक एसिड, तो आपको बोलना है कि carboxylic acids are the carbonyl compound in which one valency of carbon atom is satisfied with O H hydroxyl group and another valency of carbon atom is satisfied with either hydrogen और अल्काइल ग्रुप और aryl group is called carboxylic acid. Simple definition है बच्चों यहाँ पे। देखो अब इसको हम समझते हैं, जैसे हमने देखो यहाँ पे भी लिखा है कि अगर हमने देखो बच्चों यहाँ पे लिख लिया जो है ये ग्रुप, तो क्या करना है हमको, ये तो इतना फिक्स रहेगा। अब हमको क्या करना है, अगर हमको इसको बनाना है कार्बोक्सिलिक अभी, तो हमको पहले यहाँ पे एक क्या फिक्स करना पड़ेगा, ओ एच। हमको पहले इसको जो है वो फिक्स करना पड़ेगा। चलो हम तो बच्चों देखिए यहाँ पे हमारा क्या होगा, ओ एच होगा, ठीक है। फिर अगर हम देखो बच्चों यहाँ पे दूसरा भी अगर हम लेते हैं एग्जाम्पल, तो हमारा यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, ये तो पहला हो जाएगा कार्बोनाइल ग्रुप, और बच्चों यहाँ पे ये हमारा क्या हो जाएगा, पहले जो है ओ एच। ध्यान देना हमको पहले एक साइड में ओ एच तो क्या करना है बच्चों, फिक्स करना है। अगर हमने ओ एच को फिक्स नहीं किया बच्चों तो हमारा जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो नहीं होगा। आप ये पॉइंट ध्यान देना। तो हमने ओ एच फिक्स किया। अब देखो बच्चों हमने यहाँ पे क्या किया, अगर जो हमने यहाँ पे लगा दिया जो है वो हाइड्रोजन, क्या लगाया हमने हाइड्रोजन, तो भी एक हमारा क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो हो जाएगा। फिर सेकेंड अगर हमने यहाँ पे कोई अल्काइल लगा, जैसे हमने अगर यहाँ पे लगा दिया जो है सी एच थ्री, तो ये भी क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड हो जाएगा। और अगर बच्चों हमने यहाँ पे लगा दिया जो है वो एक बेंजीन रिंग, तो बच्चों वो भी हमारा क्या हो जाएगा, जो है कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो हो जाएगा। एक बात अब और ध्यान देना बच्चों कि अगर हमने यहाँ पे लिखा है सी डबल बॉन्ड जो है वो ओ, तो बच्चों अगर हमने एक साइड में यहाँ पे क्या लिखा है, हमने जो है यहाँ पे लिख दिया है जो है ओ एच। अब देखो सेकेंड साइड में अगर हमने लिखा सी एच टू बेटा, एंड then हमने उससे जो है वो लगा के रखा है बेंजीन रिंग, ध्यान देना वो भी एक हमारा क्या होगा जो है वो, ये भी हमारा जो है एक क्या होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड होगा। ध्यान देना बेटा ये हमारा एरोमेटिक होगा, ये भी एरोमेटिक है, ये दोनों जो है वो एलिफेटिक हैं, जिसको हम अभी पढ़ेंगे जो है वो क्लासिफिकेशन में। चलो इतना पॉइंट क्लियर होगा बच्चों आपको। ये जो हमारा हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड के हम जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड को कैसे लिखेंगे, कैसे पहचानेंगे और कार्बोक्सिलिक एसिड जो है बच्चों क्या होता है। अब बच्चों हमको यहाँ पे पढ़ना है क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, जैसा हमने जो है वो अभी पढ़ा था Aldehydes का और जो है वो Ketones का कि क्लासिफिकेशन जो है वो कैसे होगा। तो बेटा जैसे हमने क्लासीफाई किया जो है वो Aldehydes को, जैसे हमने क्लासीफाई किया Ketones को, बच्चों सिमिलरली उसी तरह से हम जो है वो किसको करेंगे क्लासीफाई, कार्बोक्सिलिक एसिड को भी हम जो है उसी तरह से क्लासीफाई जो है करेंगे। बच्चों हमारा अगला टॉपिक हम लिख लेंगे अभी कि क्लासिफिकेशन ऑफ, क्या पढ़ेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या पढ़ेंगे बच्चों हम लोग, क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। तो हमको बच्चों यहाँ पे लिख लेना है कि हम जो अगला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। बच्चों हमको सिंपल यहाँ बोलना है कि सर जैसे हम अल्डिहाइड और Ketones को जो है वो एरोमेटिक और एलिफेटिक में डिवाइड करेंगे, सिमिलरली बच्चों उसी तरीके से हम जो है वो क्या करेंगे, हमारा जो कार्बोक्सिलिक एसिड होगा उसको भी हम जो है दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। एक हमारा हो जाएगा एलिफेटिक, एक हमारा हो जाएगा एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, क्या कहा बच्चों, एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, और एक हमारा क्या हो जाएगा एरोमेटिक। तो पहले हम देख लेते हैं एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड। देखो बच्चों मैंने आपको जो है वो एलिफेटिक वर्ड का मीनिंग बताया है कि हमारा जो हाइड्रोकार्बन का पार्ट होगा वो जो है वो या तो एल्केन का कोई पार्ट होगा या तो अल्कीन का, या तो बच्चों क्या होगा अल्काइन का। पहचानेंगे हम कैसे, सिंगल पूरा बॉन्ड होगा तो अल्केन का पार्ट होगा, डबल बॉन्ड एटलीस्ट वन दिखा तो वो क्या होगा अल्कीन का पार्ट होगा, और बच्चों अगर हमको ट्रिपल बॉन्ड दिखेगा तो वो क्या हो जाएगा अल्काइन हो जाएगा, अल्काइन हो जाएगा। ध्यान देना पॉइंट इतना। अब यहाँ पे देखते हैं क्या करना है हमको। देखो एलिफेटिक के लिए तो आप ध्यान देना कि एलिफेटिक हो चाहे एरोमेटिक हो बच्चों, पहले तो हमको क्या लेना है, हमको पहले ये ग्रुप ड्रॉ करना है। अब अगर हमको बनाना है कार्बोक्सिलिक एसिड तो हम यहाँ पे पहले फिक्स क्या करेंगे, ओ एच हमारा क्या होगा पूरा फिक्स यहाँ पे हो जाएगा। अब देखो सेकंड साइड में हमको यहाँ पे क्या लेना है, देखो अगर हमने यहाँ पे जो है वो लिख दिया सी एच थ्री बच्चों ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा एक जो है वो नहीं, पहले हम सी एच थ्री बच्चों सॉरी नहीं लेंगे, पहले हम स्टार्ट करेंगे एस से। अब ध्यान देना पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे एस से। अब ध्यान देना कि जो एच होगा, एच कोई भी अल्काइल ग्रुप नहीं है, एच कोई अल्केन नहीं होता, एच कोई अल्किन नहीं होता, बच्चों एच कोई अल्काइन भी नहीं होता। तो हम बोलेंगे ये हमारा जो है एक एक्सेप्शनल जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड है जिसका नाम होता है फॉर्मिक एसिड, ठीक है, जिसको हम जो है वो एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड में जो है वो पढ़ते हैं। आपको पॉइंट ध्यान देना। फिर देखो बच्चों अगर हमको जो है दूसरा स्टार्ट करना होगा तो हम यहाँ पे क्या बता देंगे कि हमको यहाँ पे क्या फिक्स करना है, पहले ओ एच फिक्स करना है और सेकंड साइड में बच्चों हमको जो है लगा देना है सी एच थ्री। तो देखो अभी जो हमारा सी एच थ्री है वो किसका पार्ट है, वो मीथेन का पार्ट है, मैंने मीथेन से बनाया मिथाइल, तो अल्केन है इसलिए वो क्या हो जाएगा एलिफेटिक हो जाएगा। देखो बच्चों अगर हम जो है वो सेकेंड लिखेंगे तो आपको देख लेना है यहाँ पे क्या करना है, पहले तो आपको जो है वो एक फिक्स कर लेना है जो है वो ओ एच। अब आपको दिख रहा होगा कि जो हमने यहाँ पे क्या लगा दिया सी एच टू और बच्चों हमने यहाँ पे लगा दिया सी एच थ्री। तो देखो ये भी एक क्या हो जाएगा जो है वो, ये भी एक एलिफेटिक जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड है। इस तरह से हम जो है नंबर ऑफ कार्बन को यहाँ पे क्या करेंगे बढ़ाते जाएंगे।
फिर देखो बच्चों हमने यहाँ पे लिखा सी डबल बॉन्ड ओ, और अभी हमको क्या करना है, हमको यहाँ पे एक तो पहले ओ एच को फिक्स कर लेना है, तब क्या होगा ये Carboxylic एसिड। हमको यहीं पे क्या करना है जो है चेंज करना है। तो चेंज कैसे करेंगे, देखो हमने यहाँ पे क्या लगा दिया, देखो हमने यहाँ पे लगा दिया जो है वो विनाइल। तो आपको दिख रहा है कि ये भी क्या है जो है एक हाइड्रोकार्बन है, बट इसका टाइप है अल्किन। ये एक जो है वो अल्किन टाइप का जो है Carboxylic एसिड है। फिर देखो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे हमने क्या लगा दिया है, अगेन देखो, देखो हमने यहाँ पे अभी देखो ये साइड पे हमने अटैच कर दिया जो है वो ओ एच दिख रहा है आपको। तो हम ओ एच कहीं भी अटैच कर सकते हैं। अगर हमने ये साइड में ओ एच लिया तो अभी साइड में हम क्या करेंगे, कोई दूसरा ग्रुप ले लेंगे। तो, तो हमने उस साइड में अटैच कर दिया बच्चों C H two C H और डबल बॉन्ड बच्चों हो जाएगा सी एच टू। ये हमारा पूरा ग्रुप है विनाइल, ये है बच्चों यहाँ पे क्या पूरा ग्रुप अलाइल। तो देखो हमारा ये Carboxylic एसिड भी जो है बन सकता है। ध्यान देना बच्चों सिमिलरली हम जो है यहाँ पे कोई साइक्लिक रिंग भी ले सकते हैं, बट वो एरोमेटिक नहीं होना चाहिए। और फिर इसके बाद हम बोल सकते हैं कि हम यहाँ पे कोई जो है वो अल्काइन, कोई ट्रिपल बॉन्ड वाला भी जो है वो Carboxylic एसिड हम जो है वो ले सकते हैं यहाँ पे। अब तो ट्रिपल बॉन्ड वाला भी आप एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो। चलो देखो जो अब यहाँ पे हम हमको यहाँ पे क्या बोलना है कि ये जो एलिफेटिक है, हमारा जो एलिफेटिक Carboxylic एसिड होगा, इसको हमने जो है वापस से दो तीन चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है। किस बेसिस पे किया है कि हमारे जो एलिफेटिक Carboxylic एसिड्स होते हैं उनमें जो है वो कार्बोक्सी ग्रुप का नंबर क्या होता है, जो है वो मोर देन वन होता है ऐसो में। तो ध्यान देना कि अगर जो है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप के अंदर अगर जो है वो सी ओ ओ एच का ये जो हमारा ग्रुप दिख रहा है, अगर इसका नंबर जो है वो सिंगल होगा तो सिंगल को हम क्या बोलते हैं बच्चों, याद करो मोनो बोलते हैं। तो वो हमारा हो जाएगा मोनो Carboxylic एसिड। क्या हो जाएगा हमारा ये, तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो Carboxylic एसिड होगा वो क्या हो सकता है, वो हमारा हो सकता है मोनो Carboxylic एसिड। बच्चों उसी तरीके से बच्चों अगर हमारा क्या हो जाएगा, अगर Carboxylic एसिड दो होगा तो उसको हम बोल सकते हैं डाई Carboxylic एसिड। क्या बोलेंगे, डाई Carboxylic एसिड। सिमिलरली बच्चों क्या होगा, अगर तीन होगा तो उसके हम क्या बोल देंगे, ट्राई Carboxylic एसिड। तो अगर सी ओ एच ग्रुप का नंबर एक होगा तो मोनो बोलेंगे, दो होगा तो बच्चों डाई बोलेंगे, तीन होगा तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, ट्राई बोल सकते हैं। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे हमने जितने भी एग्जाम्पल सब लिखे हैं ये सब तो पूरे क्या है, ये सभी जो है वो मोनो वाले हैं। क्योंकि बच्चों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि हमने यहाँ पे कितना लिया है ग्रुप, देखो हमने यहाँ पे सिंगल लगाया है सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, यहाँ भी हमने क्या लगाया है, सिंगल लगाया है। यहाँ भी देखो क्या है, ये जो है वो सिंगल है, सब जगह पे जो है सिंगल है। तो मोनो का तो एग्जाम्पल आपसे जो है वो हो जाएगा। तुम सिंपल यहाँ पे देखो मोनो में लिख सकते हैं कि हमारा देखो ये क्या हो जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ और हमारा ये हो जाएगा ओ एच, ये मोनो हो गया। जो अगर हमको डाई में बोलना है तो देखो हम यहाँ पे सिंपल क्या बोल सकते हैं कि देखो हमने यहाँ पे क्या लिखा सी डबल बॉन्ड ओ, तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ लिख दिया। अब बच्चों अगर इसको हमको बनाना है Carboxylic एसिड तो हम यहाँ पे क्या अटैच करेंगे ओ एच, यहाँ पे क्या होगा ओ एच। बच्चों हमको क्या करना है कि इन दोनों कार्बन को इधर नहीं, इन दोनों को आपस में ही जोड़ देना है। तो हमारा ये क्या हो जाएगा डाई Carboxylic एसिड, और बच्चों इसका नाम होता है ऑक्सैलिक एसिड। इसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सैलिक एसिड बोलते हैं। तो सिमिलरली बच्चों अगर हमको बोलना होगा जो है ट्राई Carboxylic एसिड तो हम क्या बोलेंगे कि पहले हमको लिखना है जो है वो इसमें तीन Carboxylic एसिड, तो जो कितना Carboxylic एसिड होगा, तीन जो है वो हमारा हो जाएगा इसमें carboxylic acid. अब बच्चों हमको यहाँ पे क्या लिख देना है, देखो ये हमारा होगा सी एच टू, ये हमारा होगा सी एच टू, तो यहाँ पे हम बताएं यहाँ पे क्या लिख देंगे, सी लिख देंगे, और हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा हो जाता है सिट्रिक एसिड, जिसमें जो है वो तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है प्रेजेंट है। तो अब ध्यान देना जो है वो क्लासिफिकेशन इसका भी क्या है, ईजी है कि हमने जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड को बच्चों दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहला हमारा जो पार्ट होगा वो क्या होगा, एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, जिसमें पूरे सिंगल, डबल और ट्रिपल बॉन्ड्स वाले रहेंगे, अल्किन, अल्किन, अल्काइन के पार्ट्स। फिर हम बच्चों क्या करेंगे, हमारा जो एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड होगा उसको हम फिर फर्दर जो है वो दो पार्ट में डिवाइड, दो तीन चार पार्ट में डिवाइड कर देंगे on the basis of number of carboxy group. Single अगर कार्बोक्सी ग्रुप हुआ तो क्या बोलेंगे, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड, दो होगा तो क्या बोलेंगे बच्चों हम लोग उसको, डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, तीन होगा तो उसको हम बोलेंगे ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड, चार होगा तो टेट्रा पेंटा, ऐसे बोलते चले जाएंगे। ठीक है, तो जितना पॉइंट आप जो है नोट करो, ये आपका जो है हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड का एलिफेटिक क्लासिफिकेशन। अब देखो बच्चों इसी में हमारा जो दूसरा क्लासिफिकेशन आता है कार्बोक्सिलिक एसिड का, जैसे सब में दूसरा पॉइंट बताओ क्या था, एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड। उसी तरह से बच्चों हम बोल सकते हैं कि जो कार्बोक्सिलिक, जो हमारा दूसरा पार्ट होगा वो क्या हो जाएगा, एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड। जैसे पहले क्या था, एरोमेटिक Aldehyde था, एरोमेटिक Ketones था, तो बच्चों अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो दूसरा कार्बोक्सिलिक एसिड होगा वो हमारा हो जाएगा बच्चों एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या हो जाएगा, एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो हो जाएगा। ध्यान देना बेटा, अब ये एरोमेटिक जो है क्या होगा, तो आपको ध्यान देना है कि हम जो ये लगाएंगे सी डबल बॉन्ड ओ बच्चों यहाँ, तो हम एक फिक्स करेंगे जो है वो ओ एच, तभी क्या बनेगा कार्बोक्सी। अब यहाँ पे हम एच भी नहीं लगाएंगे, आर भी नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे क्या लगाएंगे अभी जो है वो हम बच्चों यहाँ पे लगाएंगे जो है वो ए आर। और आपको पता है कि ए आर का मतलब होता है बच्चों ये बेंजीन रिंग, ए आर का मतलब क्या होता है, बेंजीन रिंग होता है। तो अगर हमको जो है वो कार्बोक्सी ग्रुप से जुड़ा हुआ अगर बेंजीन रिंग दिखे तो हम उसको क्या बोल देंगे, वो जो है वो एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड है। जैसे देखो हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिखते हैं बच्चों। <clears throat> तो जैसे आपको अगर आपको ये दिख गया तो हमको क्या करना है, अभी हमको एक तो यहाँ पे OH कर देना है फिक्स, बाकी देखो यहाँ पे जो एक वैलेंसी होगी बच्चे उसको हमको देखो फुलफिल करना है किसके साथ, बेंजीन रिंग के साथ। तो ये हमारा हो जाएगा जो है वो एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, जिसका नाम होता है बेंजोइक एसिड। अभी देखो बच्चों हम नेमिंग किसी का नहीं पढ़ रहे हैं, हम किसी का नाम नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि अभी हम मान रहे हैं कि हमको नेमिंग अभी नहीं आता, हमको अभी वो बाद में सीखना है। चलो फिर देखो बच्चों हमने यहाँ पे क्या किया, हमने देखो यहाँ पे लगा दिया जो है सी डबल बॉन्ड ओ, फिर देखो हमने यहाँ पे क्या किया, लगा दिया ओ एच, तो बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड। अब यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड कौन सा बनेगा वो डिसाइड होगा ये जो है ये वाले ग्रुप से। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे क्या अटैच है, रिंग है। इन दोनों में अगर हम डिफरेंस करेंगे तो यहाँ पे बेंजीन रिंग डायरेक्टली अटैच होगा बच्चों, यहाँ पे क्या होगा, इनडायरेक्टली होगा, तो हमारा क्या हो जाएगा जो है वो ये हमारा हो जाएगा एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड। इस तरह से हम जो है बच्चों बहुत सारे कार्बोक्सिलिक एसिड्स को जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं जो है इसे रिंग वाइज जो है वो बना के।
पॉइंट क्लियर हुआ क्या? फिर देखो हम यहाँ बोल सकते हैं बच्चों यहाँ पे कि अगर हमने यहाँ पे क्या लिखा, हमने यहाँ पे लिख दिया सी डबल बॉन्ड ओ, हमने ऐसा लिखा। देखो अभी हमारा क्या हो जाएगा, ये तो हमारा हो जाएगा जो है वो ओ एच। तो अब बच्चों ये साइड में हमको जो है क्या करना है, लगा देना है जो है वो बेंजीन रिंग। आपको ध्यान देना है कि जो हमारा ये जो बेंजीन रिंग होगा इसमें जो है वो ऑर्थो पोजीशन पे हम जो है वो क्या लगा देंगे, इसमें लगा देंगे सी डबल बॉन्ड ओ और ओ, और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा सी एस थ्री। तो इसको बेटा हम क्या बोलते हैं जो है वो एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड बोलेंगे। इसका नाम क्या होगा, एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड, और इसी को हम बोलते हैं एस्पिरिन। क्या बोलते हैं, एस्पिरिन। ये जो है एक पेन किलर होता है जिसको हम यूज़ करते हैं, मैंने पहले भी आपको इसको बताया हुआ है, ठीक है, एसिटाइलेशन में हेलोजन डेरिवेटिव्स में, तो आपको जो है यहाँ से पढ़ लेना। देखो बच्चों ये हमारा जो है पूरा हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड्स का जो है वो क्लासिफिकेशन। तो आप ध्यान देना कि जो है वो इस, इस पूरे जो है वो लेसन में अभी तक हमने जो पढ़ा है इस फर्स्ट वीडियो में आपको जो है इसमें सिखाया हमने कि हम Aldehydes को, बच्चों Ketones को और हम जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड्स को पहले हम कैसे जो है वो पहचानेंगे। फिर हमने पढ़ा है आपको कि ये जो कार्बोनिल कंपाउंड होता है वो होता क्या है। फिर बेटा इसमें आया कि जो है वो Aldehydes को, Ketones को जो है वो हम क्लासीफाई कैसे करेंगे। इसमें जो है वो हमने नेमिंग जो है वो नहीं देखा, नेमिंग जो है अभी हम कंटिन्यू करेंगे जो है वो नेक्स्ट वीडियो में। और समझा क्या? तो स्टूडेंट्स जो है वो आज हम इसमें इतना ही डिस्कस करेंगे। आप इन पॉइंट्स को जो है वो नोट करो बच्चों, सब लोग इसको जो है अच्छे से पढ़ो, रिवाइज करो। आप एक बार जो है टेक्स्ट बुक को भी बच्चों गो थ्रू करो अच्छे से। अगर आपको उसमें भी कोई डाउट आता है तो आप जो है वो उसको पूछ सकते हो। पॉइंट क्लियर क्या बच्चों? और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग स्टूडेंट्स की, आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बच्चों, लाइक कीजिए और मैक्सिमम जो है इसको आप शेयर कीजिए ताकि हम और अच्छे अच्छे वीडियोस जो है वो आपके लिए बना सकें, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वाले। चलो भाई, तो अब अपना आप लोग ध्यान रखो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इसको आप रिवाइज करो। Bye bye, take care, see you in next video.